तो ये है Minecraft का एक नल्ला विलेजर जिसमें दिमाग नाम की चीज़ तो बिल्कुल नहीं है, वो तो तुम देख ही पा रहे होगे। सामने एक पंपकिन रखा हुआ है, उससे टकरा टकरा के चल रहा है।
मैं क्या?
और सामने एक पत्थर आ जाए तो इन भाई साहब को उछलना भी नहीं आता है। अपना रास्ता बदल लेंगे लेकिन उछल के नहीं जाएंगे।
भगवान।
पर ये तो सिर्फ एक ही है, क्या होगा अगर एक से ये एक हजार हो जाएं? जी हाँ, आज की वीडियो में मैं यही करने वाला हूँ। और इन एक हजार Villagers के साथ मैं क्या करने वाला हूँ वो तो तुम्हें वीडियो को पूरा देखने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन SUBSCRIBE वाले बटन पे क्लिक करके उसका रंग बदल जाएगा, ये तुम अभी पता लगा सकते हो। तो कर दो यार SUBSCRIBE, किसका वेट कर रहे हो? फटाफट से वन मिलियन भी करने हैं यार।
Okay.
और अभी फिलहाल के लिए मैं अपने इस प्यारे से ताजमहल के पास आया हुआ था। काफी दिनों से इसको देखा नहीं था, सोचा कि एक बार देख ही लूं, मन कर रहा था ऐसी। तुमने नहीं देखा तो जाके ये वाली वीडियो देखो यार, तुम्हें सब पता चल जाएगा।
Okay.
बाकी आज के काम पे फोकस करते हैं, जिसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होंगे पूरे के पूरे एक हजार बेड। अब हजार Villagers चाहिए तो हजार बेड तो चाहिए ना। और अब ऐसा तो है नहीं कि मैं विलेजर का कोई फार्म बना दूंगा तो विलेजर भाई पैदा होते रहेंगे। उसके लिए मुझे पूरे के पूरे एक हजार बेड चाहिए होंगे, जिसके लिए मुझे चाहिए होगी तीन हजार वुल। वुल नहीं वूल, <laughs> तीन हज़ार वूल चाहिए भाई अपने को, जो कि एक सल्कर बॉक्स में आते हैं twenty seven stack, twenty seven into sixty four, जितना भी होता है दो सल्कर बॉक्स में काम हो जाएगा अपना, इतना तो मुझे पता है। और ये तो तुम्हें पता ही है भाई, अपने पास वूल की कोई कमी नहीं है। अपने पास भेड़ इतनी सारी, <laughs> मतलब अपने पास इतनी सारी शीप हैं जिनको मैंने फिलहाल के लिए ये पर्पल है, मेजेंटा है, जो भी है, मैंने इसको ये वाला कलर दे रखा। तो बेड से मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम लाल बनाओ पीला बनाओ कोई सा बनाओ, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले मुझे वूल ही जमा करनी है, बाद में वुड भी जमा करनी पड़ेगी। फिलहाल मैं यहाँ से फटाफट से पहले सारी शिप को नंगा करके ढेर सारी वूल जमा कर लेता हूँ। फिलहाल मैंने यहाँ पे काफ़ी सारी ये पर्पल या जो भी कलर था, मेजेंटा पर्पल जो भी है, मेजेंटा था शायद, वो मैंने काफ़ी सारी जमा कर लिया। बाकी ना मेरे घर में भी वाइट रखी हुई है, वाइट वूल, जब मेरी पहले जो शीप वगैरह थी वो वाइट होती थी तब मैंने जमा कर ली थी। फिलहाल देखो भाई अपना एक सल्कर बॉक्स ऑलमोस्ट भर चुका है, मतलब काफ़ी सारा हो गया अपने पास वूल। बाकी थोड़ी बहुत चेस्टों में भी यहाँ पे ही पड़ा हुआ था, चलो यहाँ से मिल गया अपने को काफ़ी सारा वूल अपने पास ऑलरेडी हो चुका, तो वूल की तो कोई कमी नहीं है, ऑलमोस्ट अपने दो सल्कर बॉक्स भर चुके हैं। वैसे मेरे हिसाब से दो सल्कर बॉक्स में ना काफ़ी ज़्यादा ही वूल जमा कर लिया, मतलब मेरे पास ऑलरेडी काफ़ी सारा था। बाकी यार मेरे शलकर बॉक्स में ये सब क्या कूड़ा भर रखा है मैंने, अच्छा रेड फार्म में गया था ना तब भर के लाया था, पता नहीं क्या क्या कूड़ा, टोटम्स भर रखे हैं। बाकी मैं इनको पहले खाली कर देता हूँ भाई, टोटम्स तो इतने हो गए मेरे पास। अरे यार इतना सारा ना कूड़ा है, मैं सोचा मैं इन सबको जला देता हूँ, मैं बेफालतू में सब जमा कर रहा हूँ। एक काम करता हूँ, इन सबको ना मैं जला देता हूँ। लावा अपने पास है ही, लावा की कोई कमी नहीं, यहीं घर में ही घर में ही लावा डाल दिया, कोई नहीं भाई यहीं जला देंगे भाई सबको। ये लो भाई स्वाहा कर दिया भाई, जितना भी कूड़ा था मैंने सारा अपने घर में ही जला दिया। चलो अपना घर भी ठीक हो गया, अपने शलकर बॉक्स भी खाली हो चुके हैं। अब बाकी दूसरा सामान जमा करते हैं। देखो यहाँ पे मेरे पास वूल तो जमा हो चुकी है, और जहाँ तक मुझे पता भाई मेरे पास लकड़ियों की बहुत ही ज़्यादा कमी है, मेरे पास लकड़ी नहीं मिलेगी मुझे पता है भाई। सारी चेस्ट मैंने देख ली, कहीं लकड़ी नहीं है। ये एक देखो भाई बस एक स्टैक मिला है, जबकि मुझे चाहिए होंगे तीन हज़ार। ये तो जल्दी जमा हो जाएंगे, प्लैंक्स ही तो चाहिए अपने को तीन हज़ार। और एक वुड से अपने को चार प्लैंक मिलते हैं, यानी कि तीन हज़ार डिवाइडेड बाय चार, आ, कितना आएगा, तीन पंद्रह सौ, पंद्रह सौ का आधा, सात सौ पचास। यस <laughs> तुम्हारे भाई की कैलकुलेशन तगड़ी है, सात सौ पचास ही आएगा ना। सात सौ पचास डिवाइडेड बाय सिक्सटी फोर, लगभग दस बारह, बारह तेरह स्टैक चाहिए होंगे भाई। यानी कि अपने को एक सल्कर बॉक्स भी नहीं भरना, लगभग दो, मतलब एक सल्कर बॉक्स मान लो मैक्सिमम अपने को एक सल्कर बॉक्स भर के वुड चाहिए, जो कि यार मैं यहाँ से जमा करने वाला बिल्कुल नहीं हूँ। ये छोटे मोटे पेड़ काट के नहीं होगा, जो कि मैं जमा करने की सोच रहा हूँ। जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं ना, चार चार ब्लॉक के, जैसे जंगल वुड हो गया, ये स्पूर्स स्प्रू
तुमसे ना हो पाए।
स्प्रूस, यस स्प्रूस के भी जो अपने को मिलते हैं ना, वो भी होते हैं काफ़ी चार चार वाले, मतलब उनसे जल्दी जमा हो जाएगा। तो मैं उस वाली बायोम में जा रहा हूँ ताकि मैं मतलब इजीली जमा कर सकूँ।
A few moments later.
देखो जा तो मैं जंगल वाली बायो में रहा था, पर यहाँ भी ये स्प्रूस के ही है ना, यहाँ अपने को ये भी मिल गया, तो यहाँ पे इजीली जमा। नीचे नहीं गिरना भाई, क्या कर रहा हूँ मैं, ये बड़े काफ़ी बड़े बड़े पेड़ है, मतलब हाँ बस लैंड करना थोड़ा मुश्किल है इन पेड़ों पे। बाकी तुम्हारा <laughs> इस बार भी नहीं हो पाया भाई, रुक जा एकदम भाई, क्या है। हाँ हाँ बस चलो फाइनली भाई एक पेड़ पे लैंड तो हुआ। यहाँ से देखो अपने को ना जल्दी जमा हो जाएंगी वुड, कोई दिक्कत नहीं है। बस फटाफट से अपने को ढेर सारी वुड जमा करनी है, तो लग जाते हैं काम पर। और बाकी अभी बस मैं यहाँ पे लकड़ियाँ जमा कर ही रहा था कि पता नहीं कहाँ से हमारा ये ट्रेडर भाई साहब मटकते मटकते मेरे पास आ गए। पहले तो मैं सोच रहा था कि इनका वही काम कर देते हैं जो हम हर बार करते हैं, पर इसको देख के मुझे लगा कि आज ट्रेडर भैया थोड़े अच्छे मूड में हैं, काफ़ी बढ़िया सामान दे रहे हैं, तो मुझे इसको घर लेके जाना ही पड़ेगा। और सोच तो मैं यही रहा था कि मैं अपने ट्रेडर भाई साहब से यहाँ पे थोड़े बहुत तो ये शेल वगैरह भी खरीद लूंगा, पर अभी मेरे पास यहाँ पे एमरल्ड्स नहीं थे, तो मैंने उनको इसी गड्ढे में छोड़ दिया, बाद में फिर कभी आके खरीदेंगे।
मेरे साथ अन्याय हुआ है।
और बाकी बस मैं यहाँ पे लकड़ियाँ जमा करके घर जा ही रहा था कि मुझे याद आया कि कहीं हमारे ट्रेडर भाई साहब यहाँ से डिस्पॉन ना हो जाएं, तो मैंने सोचा क्यों ना इनको बोट बना के सीधा अपने घर ही ले चलते हैं, वहाँ इनको नामकरण वगैरह कर देंगे तो शायद ये डिस्पॉन नहीं होंगे। अब देखते हैं इनको मैं घर ले जा पाता हूँ कि नहीं। बाकी मैंने इनको अपनी बोट में तो बिठा लिया, लेकिन ये भाई साहब अकेले थोड़ी ना जाएंगे, अपने दोनों चमचों को भी साथ ही लेके जाना है इसको। और ये देख के तुम ये तो नहीं सोच रहे ना कि मैंने ट्रेडर को उड़ा दिया, ये पता नहीं रात में कौन सी दारू पी लेता है, गायब हो जाता है भाई ये।
दारू नहीं रे बाबा, दवाई है।
और बाकी इन भाई साहब को थोड़ा आगे तक घसीट के आधी रात को मुझे याद आया कि इनको ऐसे घर ले जाना सही नहीं रहेगा, इनके चक्कर में मैं भी घर नहीं पहुंच पाऊंगा, तो बीच नदी में छोड़ के मैं सीधा अपने घर वापस आ गया। पड़े रहने दो इनको नदी में, फिर कभी आएंगे तब खरीद लेंगे इनसे। देखो बेड बनाने का जुगाड़ तो मैंने कर लिया, अब जो मेन टारगेट है वो है अपने को दो Villagers निकालने हैं। मतलब अपना जो ये घर है ना Villagers का अड्डा जो है अपने को, इसमें से दो Villagers निकालने हैं ताकि मैं उनसे दो से चार, चार से आठ, मतलब हजार कर दूं। उसके लिए मुझे दो को लेके आना पड़ेगा पहले, तभी तो वो आपस में गुलू गुलू करके ढेर सारे मुझे Villagers दे पाएंगे। बाकी बस इनको निकालना महाभारत ना हो। वैसे तो देखते हैं, मेरे को यहाँ से अंदर चलते हैं सीधा, एक बोट रखूंगा, कोई तो ओ बैठ गया, ओ, ये तो न-, नल्ला बैठा, ओ भाई इतना जल्दी मैंने एक विलेजर को भाई ऐसा भाई कभी नहीं हुआ कि इतनी प्यार से बैठ गया हो। बस इसको मुझे बाहर निकालना है। अब तो चलो एक तो आ गया अपने को, एक और चाहिए होगा ऐसी। बस ये खोल, ये खोला अपने गेट और सीधा बाहर निकल। अरे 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 बंद हो गया भाई, क्या कर रहा हूँ मैं। ये खोला और ये भी खोला, जा निकल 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 आओ भाई। यस अपना मिशन सक्सेसफुल हो गया भाई। एक विलेजर को अपने किडनैप नहीं किया भाई, उसको बोट में बिठा के बाहर लेके आया हूँ। वो अंदर घुटन से मर रहा था ना, इसलिए। बस इतने ही प्यार से दूसरा विलेजर और आ जाए भाई। कोई है नल्ला विलेजर जिसके पास कोई जॉब ना हो? ये रहा, ये रहा, ये नल्ला है। हाँ तू बैठ जा, बैठ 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 जा भाई। अरे यार ये इनके नखरे, बैठ। और तू बे ये पिटेगा मैं <laughs> भाई क्या है यार, बैठ जाओ ना। एक जना बैठो, एक जना, कोई एक जना बैठ। तू भी नल्ला, बैठ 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 जा भाई, बैठ। मेरे को नहीं बैठना, बैठ जा भाई। अरे ये एक को उठा सकता, अरे मारना नहीं है यार। चलो फाइनली भाई काफी ज्यादा परिश्रम करने के बाद अपने पास आ चुके हैं भाई दोनों विलेजर्स। फाइनली मैंने इस वाले विलेजर को भी बाहर निकाल लिया। पहला वाला तो इजीली आ गया था, दूसरे वाले ने रुला दिया था, पर फाइनली ये भी बाहर आ चुका है। देखो यहाँ पे अपने दोनों विलेजर्स तो आ चुके हैं, ठीक है, ये आराम से बोट में मस्त बैठे हैं। बाकी ना मुझे एक ऐसी जगह चाहिए होगी जो कि मतलब काफी ज्यादा बड़ी हो, जहां पर मैं पूरे के पूरे एक हजार बेड लगा के एक हजार विलेजर्स कर सकूं। जो मैं क्यों कर रहा हूँ वो तो तुम्हें आगे पता चलेगा। फिलहाल तो मैं सोच रहा हूँ कि कोई एक ओपन जगह मिल जाए ना, वहां पर मैं कुछ करने की सोचता हूँ, वहां पे थोड़ा सा प्लेन करने में भी मतलब इजी रहे। फिलहाल तो मुझे ना ये जगह थोड़ी सही लग रही है, अपने आइलैंड के पास में भी है, और यहाँ पे ना मतलब ज्यादा पेड़ वगैरह नहीं है और कोई माउंटेन वगैरह भी नहीं है। यहाँ पर मैं पानी में सोच रहा हूँ थोड़े से ब्लॉक्स लगा देंगे, ग्रास ब्लॉक्स वगैरह, तो अपना मतलब एक प्लेटफॉर्म से बन जाएगा काफी मस्त। तो मैं वो करने की सोच रहा हूँ, तो काफी ज्यादा इसमें टाइम लगने वाला है। काफी ज्यादा तो लगेगा नहीं, क्योंकि ना देखो एक काम आसान हो गया, क्योंकि यहाँ पे ना कोई पहाड़ नहीं है तो मुझे क्लीन करने में ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। बस मुझे ग्रास ब्लॉक्स लगाने में थोड़ा टाइम लगेगा। बाकी यहाँ पर मैं तुम्हें सब कुछ प्लेन करने के बाद मिलता हूँ।
मम्मी चपाती देना एक।
तो गाइस फाइनली काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद मैंने ये थोड़ा छोटा प्लेटफॉर्म रह गया। अभी मैं सोचा था कि काफ़ी बड़ा हो गया, लेकिन ऊपर से देखने में लग रहा है कि तो काफ़ी ज़्यादा छोटा है यार। मुझे मतलब इस वाले आइलैंड से लेकर उस वाले आइलैंड तक दोनों को कनेक्ट करूंगा तब जाके बनेगा यार। ये तो काफ़ी ज़्यादा छोटा है, मुझे लगा मैंने काफ़ी ज़्यादा बड़ा बनाया है, ये तो भाई कम पड़ गया। मुझे वहाँ तक पूरा मतलब उस वाले आइलैंड से कनेक्ट करना पड़ेगा, मतलब और भी ज़्यादा मेहनत लगने वाली है यार, कितना ज़्यादा काम करना पड़ेगा। फिलहाल मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पर थोड़ा सा और क्लीन करके फिर से काम पे लग जाते हैं यार। देख रहे हो गाइस, एक वीडियो के लिए क्या क्या करना पड़ता है, और तुम ना सब्सक्राइब करते हो ना लाइक करते हो, ये तो गलत बात है यार। तो कर दो यार लाइक और सब्सक्राइब फटाफट। देखो भाई फाइनली अपना यहाँ पे पूरा आइलैंड बन के रेडी हो चुका है। मतलब मैंने एकदम पूरा स्क्वायर में बना दिया, दोनों आइलैंड को कनेक्ट करके सारे ग्रास ब्लॉक्स लगा दिए, तो अपना एकदम फुल्ली एकदम मस्त बन चुका है, जो कि देखो भाई काफी ज्यादा बड़ा है। इतना तो मतलब है कि इसमें मैं हजार बेड लगा के आराम से काफी सारे विलेजर्स को इजीली कर पाऊंगा। फिलहाल यहाँ पर ये हमारे ट्रेडर भाई साहब आ रखे हैं, जरा इनको भी देख लेते हैं ये क्या कुछ बेच रहे हैं। ये बेच रहे हैं, अरे तेरे को बेचना नहीं है भाई, मुंह फेर के जा रहा है। मैं बता रहा हूँ अपनी तलवार निकाल लूंगा, जल्दी बता क्या बेच रहा है। आ, टट्टी बेच रहा है, सही कर रहा था, मुंह फेर के जा रहा था। दिए देखो भाई, एक आया नहीं दूसरा भी आ गया। भाई क्या चल रहा है भाई आज तीसरे, भाई क्या है, एक वहां मिल गया जब मैं लकड़ी जमा करने गया, दो यहाँ पे आगे मुंह उठा के, और कोई काम धंधा नहीं है क्या? तो मैं यहीं पे बस ये कूड़ा बेचने आ जाते हो मेरे को। आ, क्या करा जाए अब इनका। तो यहाँ पर मैं पहले तो यही सोच रहा था कि इनके साथ भी वही कर देते हैं जो मैं सबके साथ करता हूँ, पर मैंने सोचा क्यों ना इस बार इनका कलेक्शन बना लिया जाए। यहाँ पर मैं ये सोचा था कि इस वर्ल्ड में मुझे जितने भी ट्रेडर्स मिलेंगे उन सबको मैं ट्रैप करूंगा। ये आइडिया मुझे काफी ज्यादा मस्त लग रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना इनको भी पकड़ ही लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने जैसे तैसे दोनों ट्रेडर्स को बोट में बिठा के यहाँ पर नदी किनारे तो छोड़ दिया था। बाकी इन सब के जो भी ये लांबा वगैरह थे इन सबको इन रस्सी से बांध कर इस फेंस में बांधना पड़ा। और बाकी विलेजर्स को यहाँ पे लाने से पहले मुझे यहाँ पे थोड़ी बहुत फेंसिंग वगैरह करनी पड़ेगी ताकि विलेजर्स यहाँ से भाग ना पाए। तो फटाफट से फेंसिंग भी कर दी। देखो अभी फिलहाल के लिए ना मैंने सिर्फ छोटा सा एरिया ही फेंस किया है, बाद में ये दो की मतलब जब संख्या बढ़ेगी तब मैं इनकी फेंसिंग बढ़ा दूंगा। फिलहाल पहले अपने विलेजर्स को लेके आते हैं। चल भाई चल, सबसे पहले तेरा ही नंबर है, चल यहाँ से। और ये चलो अपनी डेस्टिनेशन पे भी आ गए, बस इसको मुझे ऊपर चढ़ाना है, यहाँ पे पानी डाल के चढ़। अरे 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 भाई बोट, ओ ये, अरे भाई सीरियसली ऐसे बोट अंदर हो जाती है क्या? मैंने मतलब देखा हुआ है ऐसे बोट को पानी में लोग कैसे डाल देते हैं। अब मेरे को पहले पता नहीं चल रहा था कि कैसे डालते हैं, अब देखो भाई अपने आप तुक्के से हो गया और बोट भाई पानी में डूब गई। ये भाई अलग ही कारनामे हो जाते हैं और कुछ भी हो जाता है। बाकी यार विलेजर को भी लेके आना है। फिलहाल मैं इस बार भी ऐसे करूंगा तो यार फिर से ये मुझे लग रहा है कि डूब जाएगी बोट। एक बार ट्राई करके देखते हैं यार, फिर यहाँ से निकालना मुश्किल हो जाएगा, फिर यहाँ से निकलेगी कैसे बोट। और चढ़ जा भाई ये, अरे ये भी डूब गई। चलो बोट को डुबाना तो सीख ही लिया मैंने, कुछ आया ना आया, बोट को डुबाना तो सीख गया। बाकी इनको ऊपर लाने का तरीका कुछ और सोचना पड़ेगा लग रहा है। हाँ मैं बेड बना लेता हूँ भाई, रात होगी अपने आप आ जाएगा सोने के चक्कर में। ये बन गया बेड, आजा भाई आजा। अरे उधर कहाँ जा रहा है भाई, इधर से आ जाना, फेंस के उधर कहाँ जा रहा है भाई। यार ये बिना इनमें अकल हो तो ये खुद ना आ जाए अपने आप ही। मुझे अब क्या बनाना पड़ेगा यार, और बेड बनाऊं कि वो बनाऊं, इसको कोई जॉब दे दूं। हाँ कंपोस्टर बना के मैं जॉब दे सकता हूँ, तो मैं वही सोच रहा हूँ। ये देखो इसको, आजा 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 आजा, ये देखो, देख रहे हो छछुंदर को, यहाँ से आना था पानी से, यहाँ से नहीं आया जा रहा तेरे से, वहां से भाई घूम घाम के आ रहा है। देखो भाई, भाई साहब को चालाक समझ रहे हैं अपने आप को। हाँ अब नहीं जा पाएगा यहाँ से, तू आ गया ना अब अंदर, बस मुझे दूसरे को और लाना है ऐसी। चलो अपने यहाँ पे दूसरा विलेजर भी आ गया। इस बार इसको देखो मैं नीचे नहीं जाने दूंगा, इस बार तो मैं ब्लॉक तोड़ के अंदर ही ले आया हूँ इसलिए। अरे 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 भाई नहीं <laughs> यार ये वाली कैसे डूब गई यार, ये बिना लगी सीन है इनके। चलो ये नहीं, ये वाला विलेजर तो बाहर नहीं जाएगा, ये मतलब अंदर की साइड ही है। बस मुझे एक और बेड बना के लगा दूंगा तो फिर आराम से आ जाएगा अंदर, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। चलो लो भाई अपने आप ही बोट में बैठ गया। चलो फाइनली अपने दोनों विलेजर्स आ चुके हैं, बस इनको मुझे थोड़ा बहुत ब्रेड वगैरह खिलाना, अपना काम हो जाएगा। बाकी मैंने यहाँ पे दो बेड भी लगा दिए, इनकी बोट को भी तोड़ देते हैं। ये वाली मैंने दोनों बोट भी तो, अरे नहीं नहीं भाई नहीं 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 क्या कर दिया मैंने, बोट बेड हटाओ बेड हटाओ भाई, मैंने कोने में, अरे नहीं ज़ॉम्बी भी आ गया यार। ये, ये मैं भी ना भाई उल्टे सीधे काम करता हूँ, मैंने बेड कोने में लगा दिए थे, बेड पे चढ़ के बाहर निकलने भाई मुझे लाइट भी लगानी पड़ेगी। ज़ॉम्बी वगैरह स्पॉन हो रहे हैं भाई, इनका पहले जुगाड़ करना पड़ेगा यार। लाइट वगैरह मैंने लगाई नहीं है, टॉर्च वगैरह। यार तू हट जाना सामने से, रुक, पहले इनको मैं मार दूं फिर आराम से इनको कंप्लीट कर देंगे। अरे भाई नहीं, वाह तालियां होनी चाहिए, तालियां बजा दो भाई हमारे लिए। और अपने Villagers की संख्या बढ़ाने के लिए मुझे चाहिए होगा थोड़ा खाने पीने का सामान, जैसे कि मुझे ब्रेड या फिर आलू वगैरह ये सब सामान चाहिए। तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे पास ढेर सारा वीट है ही, तो ब्रेड अपना मतलब जुगाड़ तो इजीली हो जाएगा। और बाकी मेरे घर के बगल में एक विलेज भी है जहाँ पर मैंने कोई भी लूटपाट नहीं बचाई है। यहाँ पर ऑलरेडी काफी सारे हेबल्स थे, तो मैंने यहाँ पे फटाफट से ढेर सारे हेबल जमा कर लिए। ये लो सारा ब्रेड मैंने तुम्हें दे दिया है, बस अपनी संख्या बढ़ा लेना। हाँ मैं नहीं देख रहा हूँ पीछे, हाँ कर लो तुम, आराम से करो भाई, कोई दिक्कत नहीं, मैं देख ही नहीं रहा हूँ तुम्हें, मैं नहीं देख रहा भाई। आ, काफी फास्ट प्रोसेस है इनका तो, बट इनका कलर अलग है, इनके बच्चे का कलर किस पे चला गया भाई? कौन तीसरा आके बीच में गुलू गुलू कर गया बे? <laughs> शायद ये बायोम की वजह से हुआ होगा, ये प्लेन वाली बायोम है ना इसलिए। और बाकी जब तक अपने Villagers खाना पीना खा के अपनी संख्या बढ़ा रहे थे, मैंने सोचा क्यों ना जब तक मैं इस पूरे एरिया की बाउंड्री कर दूं। और यहाँ पर मैं एक चीज़ भूल गया था कि मैंने लाइट वगैरह तो कुछ लगा ही नहीं, जिसकी वजह से ये होने वाला है अब। और बाकी जब तक मैं टॉर्चेस वगैरह लेके आया तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा मामला बिगड़ चुका था, पर मामला संभालने के लिए हमारे यहाँ पर गोलम भैया भी आ चुके थे, जिन्होंने अपनी थोड़ी सी हेल्प कर दी, वरना अपने दोनों विलेजर भगवान को प्यारे हो जाते। और फाइनली जैसे तैसे करके मैंने ये रात तो बिता ली, काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा, पर फाइनली मैं बच गया था। तो अब फेंसिंग कर देते हैं। और फेंसिंग करने के बाद मैं चला गया केव्स में, ताकि मैं थोड़ा बहुत कोल जमा करके काफ़ी सारे टॉर्चेस बना के पूरे एरिया को एकदम जगमगा दूं, ताकि कोई भी ज़ॉम्बी यहाँ पे स्पॉन ना हो सके। एक बार गलती कर दी, अब थोड़ी ना होगी दोबारा।
A few moments later.
और फाइनली अपने यहाँ पे एरिया भी बन के रेडी हो चुका था, जहाँ पर मैंने पूरी फेंसिंग और काफ़ी सारी टॉर्चेस वगैरह भी लगा दी हैं, ताकि एक भी ज़ॉम्बी यहाँ पे स्पॉन ना हो सके। बस मुझे यहाँ पर ढेर सारे बेड लगाने हैं, इनको खाना खिलाना है और ढेर सारा ढेर सारा वेट करना है बस। तो फटाफट से काम पे लग जाते हैं। और फाइनली काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद और काफ़ी ज़्यादा वेट करने के बाद अपने पास यहाँ पर आ चुके हैं पूरे के पूरे एक हज़ार Villagers. हज़ार तो नहीं है, हज़ार से थोड़े से कम ही रह गए, थोड़े से वूल वगैरह कम पड़ गई थी और काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लग रहा था, तो मैंने अभी इतना काम रोक दिया है। बाकी ये मुझे एरिया ना थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि यार लैग वगैरह भी होने लग गया इतने सारे, मतलब मैंने एक ही जगह पे बेड लगा दिया ना इसीलिए। और ऑलमोस्ट अपने पास हज़ार Villagers तो आ चुके हैं। और अब मैं इनके साथ क्या करने वाला हूँ, अगर तुम गैस कर सकते हो तो मैं तुम्हें एक हिंट देता हूँ, जिसके लिए मुझे चाहिए एक ट्राइडेंट। हाँ ये वाला काम हम अगले एपिसोड में करेंगे। और गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। होपफुली आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। अगर आपको यार वीडियो पसंद है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, Instagram पे फॉलो भी कर लेना और चैनल पे ना तो SUBSCRIBE भी कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।